और एक बड़ी खबर का रुख करते हैं। मिशन 2024 से पहले Congress में नेतृत्व परिवर्तन की अटकलें एक बार फिर से तेजी से उभरने लगी हैं। सूत्र से मिल रही जानकारी के मुताबिक कमलनाथ Congress के कार्यकारी अध्यक्ष बनाए जा सकते हैं और सोनिया गांधी Congress की स्थायी अध्यक्ष बनी रहेंगी। वहीं खबर यह भी है कि राहुल गांधी लोकसभा में पार्टी की कमान संभाल सकते हैं। इस बीच एक और बहुत बड़ी खबर आ रही है, वो ये कि चुनावी रणनीतिकार प्रशांत किशोर congress party ज्वाइन कर सकते हैं। इन तमाम खबरों पर ज्यादा डिटेल लेकर जुड़ रहे हैं दिल्ली से मेरे सहयोगी रवि त्रिपाठी। रवि, सबसे पहले तो यही बताइए, जो संसदीय कमेटी की बैठक आज होनी है, क्या लगता है राहुल गांधी मान जाएँगे लोकसभा में पार्टी कमान संभालने के लिए?
देखिए, राहुल गांधी को मनाने की कोशिश इसलिए की जा रही है कि पार्टी के मानना है और खासतौर पर प्रशांत किशोर, जिनकी चर्चा आपने की कि प्रशांत किशोर पार्टी ज्वाइन कर सकते हैं, तो वो माना जाता है कि वो लोगों को, नेताओं को कन्विंस करने में माहिर माने जाते हैं।
हम्म।
उन्होंने राहुल गांधी को ये कन्विंस किया है कि अगर आपको प्रधानमंत्री मोदी के खिलाफ मोर्चा खोलना है और खासतौर पे प्लेटफॉर्म का इस्तेमाल करना है, तो लोकसभा एक बड़ा प्लेटफॉर्म है जहां प्रधानमंत्री को तमाम मुद्दों पर, चाहे वो डिफेंस का मुद्दा हो, चाहे वो कोरोना का मुद्दा हो, चाहे तमाम वो मुद्दे उसको घेर सकते हैं, तो आपको उस प्लेटफॉर्म का इस्तेमाल करना चाहिए। अब ये राहुल गांधी पर निर्भर करता है, क्योंकि राहुल गांधी को मनाना बहुत मुश्किल काम है। आप जान रही हैं कि 2014 में से लेकर 2017 लग गए थे तब तब जब पार्टी के अध्यक्ष बने थे, और 2019 में सरकार जैसे चुनाव हारे वो अध्यक्ष पद छोड़ दिए, और अब दो साल से फिर से उनको मनाने की कवायद चल रही है कि अब कब उनको अध्यक्ष बनाया जाए।
जी जी। हम्म।
और अध्यक्ष नहीं बनने के बाद अब उनको कवायद चल रही है कि कम से कम लीडर तो बनाया जाए लोकसभा का। तो राहुल गांधी को मनाने की कोशिश चल रही है और एक फॉर्मूले के तहत उनको कि उनको नेता बनाना, विपक्ष का नेता, बेसिकली विपक्ष का नेता का पद तो नहीं है, संख्या बल नहीं होने की वजह से, लेकिन जो नेता वहां Congress का होता है, चूंकि संख्या बल आपके पास ज्यादा है तो आप वहां पे विपक्ष के नेता के रोल में होते हैं और तमाम पार्टी उसको एक्सेप्ट करती है, तो इसलिए ये फॉर्मूला दिया गया है और इस फॉर्मूले पर काम चल रहा है।
जी जी।
दूसरा फॉर्मूला यह है कि चूंकि पार्टी अध्यक्ष के तौर पे सोनिया गांधी ही बने रहे स्थायी अध्यक्ष के तौर पे, लेकिन एक कार्यकारी अध्यक्ष होना चाहिए जो मूवमेंट कर सके। सोनिया गांधी की तबीयत बहुत अच्छी नहीं है, खराब है, ज्यादा घूम नहीं सकते, मूवमेंट नहीं कर सकते, और पार्टी अध्यक्ष के तौर पे आपको दौरा करना पड़ेगा तमाम राज्यों पे, चाहे वो देश के तमाम जो राज्य हैं। और साथ साथ कमलनाथ के साथ प्लस पॉइंट ये है कि वो गांधी परिवार के वफादार माने जाते हैं, एक अच्छे मैनेजर माने जाते हैं, एक अच्छे फंड रेजर माने जाते हैं, और साथ साथ उनको लेकर कोई कंफ्यूजन नहीं है।
हम्म।
कम से जो सीनियर नेता है या जो जी ट्वेंटी थ्री की बात आती है, जो नाराज नेता हैं, वो भी उनको आसानी से एक्सेप्ट कर लेंगे।
हम्म। हम्म।
तो तमाम सारी बातों की वजह से कमलनाथ का नाम आ रहा है और हो सकता है कि आने वाले समय में सबसे पहले लोकसभा वाली चीज को लेकर मामला फाइनल हो और सदन हाउस जब चलेगा अभी मानसून सत्र, तो मानसून सत्र के दौरान Congress चाहे फैसला ले, चाहे मानसून सत्र के बाद एआईसीसी का सत्र बुला के ये फैसला लिया जाए कि Congress में संगठन में ये बड़ा बदलाव किया जा रहा है।
हम्म। बिल्कुल, आ, क्योंकि आपने यहाँ पर प्रशांत किशोर की बात की रवि, तो ये ये एक बड़ी खबर है क्योंकि सब अब जानना चाह रहे हैं। आ, इससे पहले उनकी तरफ से हमने बहुत सारे ऐसे बयान भी आते हुए सुने थे कि अब तक वो जो करते आ चुके हैं चुनावी रणनीतिकार के रोल में जो अब तक वो रहे हैं, अब वो उससे हटकर कुछ करना चाहते हैं, वो यहाँ से निकलकर अब कुछ नया करने की सोच रहे हैं। और फिर ये खबरें आती हैं कि अब वो congress party को ज्वाइन करेंगे। तो पहले तो ये समझ में आ रहा था कि जो congress में पंजाब में जो कलह चल रही है यहाँ पर सिद्धू बनाम कैप्टन अमरिंदर सिंह, उस झगड़े को वो सुलझाने के लिए यहाँ पर आ, आ रहे हैं। लेकिन अब ये खबरें आ रही हैं कि अब वो पार्टी ज्वाइन करेंगे और नेशनल लेवल पर उनका रोल होगा, इसके बारे में बताइए।
देखिए, शुरुआत में बंगाल चुनाव के बाद ये खबर आई थी और एक मैसेज आया था कि हो सकता है कि प्रशांत किशोर बिहार में अपनी एक पार्टी लॉन्च करें।
हम्म।
कुछ नेताओं ने इस बात की पुष्टि भी की थी और प्रशांत किशोर के साथ जो काम करने वाले लोग उनसे भी बात पता चला था। लेकिन चूंकि प्रशांत किशोर भी काफ़ी एम्बिशियस हैं, वो कम एम्बिशन लेके नहीं चलते हैं, तो उनको लगता है कि स्टेट लेवल पर अगर बात करें तो उन्होंने प्रधानमंत्री मोदी और अमित शाह को बिहार में चुनौती दी दो हज़ार पंद्रह में, उन्होंने उनको हराया वहाँ पर स्टेट लेवल पर, और अभी बंगाल में उन्होंने हराया।
हम्म।
पंजाब चुनाव उन्होंने कैप्टन अमरिंदर को जिताया, जहां आम आदमी पार्टी से सीधा मुकाबला था, वहां बीजेपी और अकाली दल का गठबंधन होता था। उसके अलावा उन्होंने आंध्र प्रदेश में अच्छा काम किया जगन रेड्डी के साथ। तो एक स्टेट लेवल के पार्टियों के साथ उनका एक्सपीरियंस जो काम करने का रहा है, और ख़ास तौर पे 2024 का जो चुनाव है, लोकसभा का चुनाव, तो अब उस परिप्रेक्ष्य में सोच के वो अपने आप को नेशनल परस्पेक्टिव में सोच के चल रहे हैं, और अब चुनावी मैनेजर के तौर पर नहीं, अब एक पार्टी के राजनीतिक सलाहकार के तौर पर जो खबर आ रही है कि जो अहमद पटेल के जाने के बाद से एक जगह खाली, एकदम एक शून्यता आई है congress party में कि कोई पॉलिटिकल एडवाइजर ऐसा सच नहीं है congress party में, चाहे congress अध्यक्ष के लिए हो चाहे राहुल गांधी के लिए हो, तो उस, उस रोल में उनकी भूमिका हो सकती है अगर वो congress party ज्वाइन करते हैं तो, क्योंकि उसकी चर्चा ज़्यादा, और चूंकि प्रशांत किशोर का ट्रैक रिकॉर्ड देखा जाए तो अभी तक जिसके जिसके साथ लगे हैं, अगर उत्तर प्रदेश चुनाव congress के साथ छोड़ दें, जो congress party लड़ी थी और बीच में ही वो छोड़ के गए तो congress party बुरी तरह से हारी थी 2017 का, उसके अलावा उनका ट्रैक रिकॉर्ड ठीक है।
हम्म। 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 हम्म।
बिहार चुनाव उन्होंने बीजेपी के खिलाफ लड़ा, लड़ा और जो जीते वहाँ लालू यादव ने उनकी खुल के तारीफ की थी।
जी।
अभी बंगाल चुनाव में आपने नतीजा देख लिया, वो लगातार ताल ठोक के कहते रहे कि 200 से ज़्यादा सीटें हम ले, लेकर आएंगे और बीजेपी सिंगल डबल डिजिट से ऊपर नहीं हो पाएगी।
हम्म। बिल्कुल।
पंजाब में उन्होंने कैप्टन अमरिंदर, जहां आम आदमी पार्टी की बहुत चर्चा थी 2017 में, वहां कैप्टन अमरिंदर को जाए तो ट्रैक रिकॉर्ड के आधार पर congress party को भी लगता है कि अगर वो आ जाएंगे तो हो सकता है congress party का भी बेड़ा पार लग सकता है 2024 में।
जी। बिल्कुल, जाहिर तौर पर, और ये डेवलपमेंट बिल्कुल देखने लायक होगा क्योंकि अब 2024 के लिए बड़ा मेगा प्लान यहाँ पर बनता दिखाई दे रहा है। 2022 के विधानसभा चुनाव के लिए हमने देखा है कि प्रियंका गांधी वाड्रा काफी एक्टिव हो गई हैं, बहुत सारी मीटिंग्स यहाँ पर शुरू हो गई हैं। तो अब ये इंटरेस्टिंग होगा कि ये दोनों फ्रंट पे, ये दोनों खबरों में आगे क्या डेवलपमेंट होती है। शुक्रिया रवि हमसे बात करने के लिए और वो तमाम डिटेल्स लेकर आने के लिए।